जो अन्याय कर रहा है जूड बोल ला है जो सच बोलेगा वो सजा पाएगा और ये घटना कोई एक दिन की नहीं है भारतिय जंता पार्टी जान बूश करके गलत भाशा इस्तमाल कराती है गलत भाशा लिखवाती है सोशल मीडिया पर जिससे दूसरे लोग भी उन्हें जवाब दें भारतिय जंता पार्टी को अपने लोगों को भाशा सई इस्तिमाल करें और उनका दूसरों के प्रत कि अगर गलत भाषा का इस्तमाल होगा तो दूसरे ने भी गलत भाषा का इस्तमाल हुआ है और किया है पुलिस प्रसासन से लेकर के को सब भारती जंता पाटी के कायकरता बनके काम कर रहे हैं उन्हें नियाम कानून नयाय से दूर-दूर का कोई रिष्टा नहीं है मैं जब वहां पहुंचा हूँ पुलिस मुख्याले पर कोई नहीं दिखाई दिया मुझे पुलिस मुख्याले खाली पड़ा हुआ था अगर पुलिस मुख्याले पर कोई सुनने वाला नहीं है तो उम्मीद करो उत्तपदेश में किसकी सुनवाई हो रही होगी पुलिस मुख्याले पे कोई नहीं दिखाई दिया जो जिमेदार अधिकारी थे एक भी नहीं था वो लगता जो मुख्यमंती जी कहते थे के बारा बजे सोके उठते हैं वो अपने अधिकारियों के वारे में कहते थे कोई जिम्मेदार अधिकारी हमें दिखाई नहीं दिया मुख्याले पे जिससे हम लोग अपनी शिकायद कर सकते थे या न्याय की बात करते और जैसा मैंने पहले कहा पूला पूलिस प्रसासन भारती जनता पार्टी बन गया है